हेलो एवरीवन, मैं प्रकाश सर वाराणसी से आप सभी लोगों का E-Learning With Durgesh में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज हम सभी लोग पढ़ेंगे जो बालक का विकास है उसको हम बारी बारी से पढ़ेंगे कि शारीरिक विकास किस तरीके से होता है बालकों का अलग अलग अवस्थाओं में। मतलब शैशवावस्था में क्या क्या विकास होता है शरीर में, बाल्यावस्था में किस तरीके से विकास होता है, किशोरावस्था में किन किन तरीके से विकास होता है। शारीरिक विकास बाद फिर हम मानसिक विकास के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, सामाजिक विकास के बारे में पढ़ेंगे। इस इस तरीके से अलग अलग अवस्थाओं में जो विकास हो रहा है उसको हम लोग पढ़ेंगे। आखिरकार यही तो है बाल विकास। बाल विकास क्या है? यही ना है, बच्चों के जो विकास हैं तो अलग अलग अवस्थाओं में किन किन में किस किस तरीके का जो विकास हो रहा है वही हम लोगों को जानना है कि बच्चे के अंदर क्षमता हम एक सेकेंड, कि बच्चे के अंदर जो है वह किस तरीके का विकास हो रहा है और किन किन अवस्थाओं में हो रहा है। चलिए देखते हैं। तो शैशवावस्था में शारीरिक विकास, हम लोग अभी क्या देखेंगे, शारीरिक विकास के बारे में हम लोग यहाँ पर जानेंगे, देखेंगे कि शैशवावस्था में शारीरिक विकास क्या क्या किस किस किन किन अवस्थाओं में कैसे कैसे होता है। ऐसे तो शैशवावस्था में जो शारीरिक विकास है क्या होता है, इस अवस्था में शारीरिक विकास तीव्रता से होता है। आपको मैं पहले बताया था, जब बच्चा छोटा होता है, शिशु होता है, जब वो जीरो से पाँच वर्ष के बीच में होता है तो उसके अंग बड़े जल्दी जल्दी विकसित होते हैं। जब वो पैदा हुआ होता था तो सुस्त था एकदम, थोड़ा बहुत हिल रहा था ऐसे ऐसे, लेकिन धीरे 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 करते पाँच साल में देखिए क्या होता है, धीरे धीरे चलने लगता है। तो इस अवस्था में शारीरिक विकास क्या होता है, तीव्रता से होता है, जिसमें निम्न शारीरिक परिवर्तन होते हैं, अर्थात जो नीचे दिए गए कुछ परिवर्तन हैं जैसे भार, लंबाई, इन सब में कुछ परिवर्तन दिखाई देते हैं। भार कैसे बढ़ता है भाई, भार किस तरीके से विकसित होता है, तो जन्म के समय शिशु का औसत भार लगभग 3.6 किलोग्राम माने सवा सात पाउंड, साढ़े सात पाउंड, ऐसे इस तरीके से, ठीक है, इसके बराबर होता है, ठीक, 3.6 किलोग्राम। बालिका का लगभग 7.13 पाउंड मतलब 3.4 किलोग्राम, 200 ग्राम कम होता है। अब जब ये आगे बढ़ते हैं तो किस तरीके से परिवर्तन होता है, ध्यान देना। तो माँ के गर्भ में आंतरिक वातावरण एवं माँ के गर्भ के बाह्य वातावरण में अंतर होने के कारण नवजात शिशु का वजन जन्म से पहले सप्ताह में घटता है। मतलब क्या होता है कि जब बच्चा पैदा होता है तो चूंकि अंदर था, अभी तक अंदर का उसके पास में पूरा इन्वायरमेंट अंदर वाला था, अब जब वो बाहर आया है तो थोड़ा सा उसको दिक्कत होती है, थोड़ा दिक्कत होती है, जिसकी वजह से क्या करता है कि अभी जो उसका भोजन पानी उसके नाल से मिल रहा था, मुंह से लेने में कुछ समय थोड़ा सा लगेगा, पूरी पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाती है, तो वह क्या होने लगता है कि जो उसके शरीर में संचित होती है उसकी एनर्जी वो लेने लगता है। फिर इसका मतलब उसका वजन धीरे धीरे थोड़ा क्या होता है, एक हफ्ते तक लगभग घटता है। जब वो बाहर पैदा होता है तो लगभग एक एक हफ्ते तक क्या होता है, घटता है। किंतु एक सप्ताह के बाद जब वो थोड़ा पीने वगैरह लगता है, दूध दुग्धपान वगैरह करने लगता है, तब शिशु का वजन पुनः बढ़ने लगता है। अब ध्यान देना, पैदा हुआ कोई भी नवजात, चाहे बालक हो बालिका, पैदा हुआ तो चूंकि अंदर का जो प-, अंदर का जो वातावरण था बाहर के वातावरण में आने से थोड़ी सी चेंजेस होती है, जिसकी वजह से अभी वो थोड़ा सुस्त हो जाता है, उसका वजन थोड़ा घट जाता है। लेकिन एक सप्ताह के बाद में वो बाहर का फिर धीरे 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 जो दूध वगैरह होता है, माता का दूध वगैरह काम करना उसको स्टार्ट कर देता है, पीना स्टार्ट कर देता है, अब फिर वो धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। ठीक है, एक सप्ताह के बाद शिशु का वजन पुनः बढ़ने लगता है। छह माह में शिशु का वजन दोगुना हो जाता है। सोचो लगभग सात किलो के आसपास पहुंच गया छह महीने में, माने छह महीने में पर्याप्त पिया है, पर्याप्त मेहनत किया बेटा, ठीक है। तो एक वर्ष में शिशु का वजन लगभग तीन गुना मतलब साढ़े नौ किलोग्राम के आसपास हो जाता है। इसके बाद शिशु का वजन आधा पाउंड प्रति माह के हिसाब से धीरे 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 पांच वर्षों तक बढ़ता है। मतलब जो थोड़ा तेजी से जो विकास दिखाई दिया है, थोड़ा सा तेजी से जो हम कह सकते हैं जो वृद्धि हुई है, वो छह महीने में दोगुना हुआ और एक वर्ष में तीन गुना हुआ। मतलब छह महीने में देखिए बहुत तगड़ा हुआ ना, फिर एक वर्ष में तीन गुना हुआ, तो हम कह सकते हैं कि एक वर्ष तक थोड़ी तेजी से बढ़ती है। उसके बाद क्या होता है, थोड़ा थोड़ा स्लो होकर करके लेकिन कांस्टेंट रूप से बढ़ती है, आधा पाउंड प्रति माह। अब आप आधा पाउंड में अंदाज लगा लीजिए कि साढ़े सात या सवा सात पाउंड में लगभग थ्री पॉइंट सिक्स के जी के आसपास आ रहा है, तो आधा पाउंड में कितना आएगा, बहुत कम आएगा, इसका सतवां हिस्सा से भी कम सोच लो, चौदहवां हिस्सा, इस तरीके से। तो उतना लगभग लगभग अब कहाँ तक बढ़ेगा वो, अब वो बढ़ेगा पांच वर्ष। अब पांच वर्षों की समाप्ति पर अब शिशु का वजन लगभग अड़तीस से तिरालीस पाउंड, मतलब लगभग अट्ठारह किलोग्राम। मतलब सोचिए कि जो है एक वर्ष में जो है साढ़े नौ किलोग्राम हो गया था, लेकिन अगले चार साल में साढ़े नौ किलोग्राम या ये कहो कि साढ़े आठ नौ किलोग्राम फिर बढ़ेगा। मतलब सोच रहे हो कि एक साल का दोगुना होने में चार साल कम से कम लगा, मतलब थोड़ी सी कम हो गई और आधा पाउंड प्रति माह के रेट से बढ़ा है। तो आप ध्यान दीजिएगा, जब बच्चा पैदा हुआ तो एक सप्ताह तक क्या हुआ, थोड़ा घटा है, क्या हुआ है, घटा है, लेकिन उसके बाद में एक सप्ताह तक क्या हुआ, घटा है, तो घटे वाले को ऐसे कर लेते हैं, एक सप्ताह तक घटा है, उसके बाद में थोड़ा बढ़ा, छह महीने तक दोगुना हो गया, इसके बाद में ये तीन गुना हो गया छह महीने और बीतते बीतते। मतलब क्या हुआ कि शुरू के एक साल में लगभग वह साढ़े नौ पाउंड के आसपास पहुंच गया। इसके बाद एक साल से लेकर के जो पांच साल तक का समय है, इसमें वो क्या करता है कि हर माह में थोड़ा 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 आधा आधा पाउंड आधा आधा पाउंड आधा आधा पाउंड बढ़ता जाता है। मतलब वो थोड़ा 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 थोड़ा, अगर आप यहाँ से ऐसे इस तरीके से ग्राफ देखें, मतलब तनी सा इसमें बढ़ा, फिर तनी से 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 बढ़ते बढ़ते पांच साल बीतते बीतते वह क्या हो जाता है, अगर यहाँ पे नौ साढ़े नौ पाउंड का था, सॉरी साढ़े नौ किलोग्राम के आसपास, साढ़े नौ किलोग्राम के आसपास था, तो लगभग वह अट्ठारह केजी का हो जाएगा। मतलब यह लगभग जितना यह था उतना हुआ है, लेकिन इसके लिए टाइम बहुत ज़्यादा लिया।
टाइम क्या लिया, बहुत ज्यादा लिया। तो आप ऐसे समझिए, ठीक है। तो अर्थात शिशु जब पैदा होता है तो थोड़ा सा घटता है, फिर थो-, थोड़ा बढ़ना स्टार्ट होता है। शुरू में एक साल तक थोड़ा तेजी से बढ़ता है, लेकिन एक साल के बाद में और आगे के चार साल मतलब पांचवें साल तक थोड़ा स्लो बढ़ता जाता है, थोड़ा स्लो बढ़ता जाता है, और एक समान बढ़ते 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 वो अट्ठारह किलोग्राम का लगभग हो जाता है पांच साल। शैशवावस्था में लड़कों का भार लड़कियों की अपेक्षा अधिक बढ़ता है। माने जब बच्चा शिशु होता है तो लड़के तेजी से उसका भार बढ़ता है, लड़कियों का भार उतना ज्यादा नहीं बढ़ पाता, वो हल्की होती हैं, ठीक है। लेकिन आगे वाली अवस्था में लड़की बढ़ेगी, लड़का थोड़ा स्लो हो जाए। हाइट के लिए चलिए देख लेते हैं कि लंबाई में किस तरीके से परिवर्तन होता है। लंबाई में शारीरिक परिवर्तन हम लोग पढ़ रहे हैं, तो लंबाई हुआ, हड्डियां हुई, ठीक है, और भार हुआ, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। जन्म के समय शिशु माने जो बच्चा होता है वो लगभग वही सवा इक्यावन सेंटीमीटर या साढ़े कह सकते हैं पचास दशमलव सात पाँच, मतलब बच्चा जो है वो fifty one point two five centimetre और बालिका fifty point seven five, मतलब पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का अंतर आ रहा है ना, मतलब उन्नीस या बाईस इंच की होती है ऐसा। मतलब शिशु जो है अगर बालक है तो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर बड़ा होता है, बालिका है तो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर समझ लीजिए कि बालक से छोटा होता है। अगर यह पौने इक्यावन हो रहा है तो यह सवा इक्यावन है सेंटीमीटर, थोड़ा सा अंतर। ये बच्चा भी मतलब बालक बड़ा है और बालिका थोड़ी छोटी। शैशवावस्था में लड़कों की लंबाई लड़कियों की अपेक्षा अधिक होती है। क्लियर हो गया कितना अधिक होता है, जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ऐसा मैं पीछे भी पढ़ाया था और यहां भी आपको देखने को मिला। शैशवावस्था के अंत तक माने लगभग जो पांच साल पूरा हो रहा है तो पांच साल पूरा होते होते शैशवावस्था के अंत में लंबाई दोगुनी हो जाती है, मतलब बच्चा अब लगभग एक मीटर के आसपास हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक मीटर, मतलब सौ सेंटीमीटर के आसपास अब नजदीक, मतलब दोगुना हो गया। पांच साल में जितना बड़ा पैदा हुआ था उसी का दोगुनी हाइट उसकी हो गई। ध्यान समझिएगा। अब चलते हैं सिर और मस्तिष्क का जो विकास हो रहा है, इसमें जो डेवलपमेंट है वो पांच सालों तक जो हो जाता है हो जाता है, आप जानते हैं। उसके बाद फिर क्या होगा, तो भ्रूणावस्था में, भ्रूण की अवस्था में विकास किससे होता है, सिर से पैर की ओर होता है। ध्यान देना, बार बार हम बताते हैं, पहले सिर बनता है, सिर विकसित होता है, धीरे धीरे फिर हाथ पैर सब अंगुलियां होती है, अर्थात मस्तक बोधमुखी होती है। अतः नवजात शिशु का सिर मस्तकोन्मुखी होता तो ज्यादा से ज्यादा उन्मुखी, मतलब उस उधर से और, फिलहाल ना जाने के सिर से पैर की ओर। नवजात शिशु का सिर उसके हाथ पैरों की अपेक्षा अधिक बड़ा होता है, मतलब जो सिर होता है ना वो थोड़ा बड़ा दिखाई देता है। आपको अगर याद होगा पीके, नहीं पीके नहीं, उसके पहले कौन सी एक मूवी आई थी ना अमिताभ बच्चन साहब की, पा, कौन सी आई थी, पा, उसमें शायद दिखाई देता है, बहुत तेजी से उसमें बढ़ने लगता है। तो उसका भी हम कभी कभी देखते हैं कि ऐसा ऐसा मुंह बनाया होता है, ये बच्चों का मुंह, सोचो यह हुआ आंख, यह हुआ नाक, उसका नाक हो गया मान लो यहाँ पर, ये मुंह हो गया और ये गर्दन हो गया। अब सोचो कि इसका मुंह कितना बड़ा कपार है, हा? पूरा खोपड़ा खोपड़ा है, पूरा बहुत बड़ा बुद्धि होगा उसके पास। तो कह रहे हैं कि शुरुआत दौर में उसका जब पैदा होता है या फिर गर्भावस्था में भी वो क्या होता है, उसका मस्तिष्क बड़ा होता है, धीरे धीरे वो फिर हाथ पैर बड़े होते हैं उससे, नहीं तो पूरा मस्तिष्क बड़ा होता है, हाथ पैर छोटे होते हैं ना। करें वहीं के हाथ पैरों की अपेक्षा क्या होता है, बड़ा होता है नवजात शिशु का सिर, मुख, ए, मस्तिष्क जो है। शिशु के मस्तिष्क का भार लगभग, आप ध्यान देना, शिशु के मस्तिष्क का भार 350 ग्राम होता है, किंतु दो वर्ष के अंत तक दोगुना हो जाता है। दो ही वर्ष में वो करीब 700 ग्राम के आसपास हो गया। सोचो दो वर्ष में ही, मतलब ये भी बहुत तेज से बढ़ रहा है। इसीलिए तो कहा गया है कि जो बचपन में ही, या ये कहो कि तीन साल पांच साल में जो बढ़ गया, मस्तिष्क बढ़ गया, अदरवाइज जिस रेट से वो बढ़ रहा है अब तक तो वो कम से कम खांचा भर का हो जाता है, बहुत बड़ा हो जाता है खोपड़ा, और हाथ पैर इतनी दौड़ते रहते हैं। मनुष्य के मस्तिष्क का भार शरीर के अनुपात में सर्वाधिक होता है, उसके बाद चिंपैंजी का होता है, जबकि हाथी का सबसे कम होता है। माने रेशियो, रेशियो का मतलब शरीर की तुलना में वह कितना परसेंट है, यह मनुष्य में अधिक होता है। उसके बाद चिंपैंजी का आता है। हाथी बहुत बड़ी होती है और उसका खोपड़ा इतना बड़ा होता है जो, लेकिन ये पूरे शरीर की तुलना में इसका एवरेज बहुत कम हो जाता है। माने ये समझो आप कि शरीर का भार, मस्तिष्क का भार बटे टोटल शरीर का भार गुणे सौ कर दोगे तो परसेंट में आ जाएगा। तो इसका जो परसेंटेज होता है वो कम होता है। हाथी देखने से बड़ी होती है लेकिन उसके पूरे शरीर की तुलना में उसका मस्तिष्क छोटा होता है। ठीक, यहाँ ध्यान देना, सबसे बड़ा किसका बताया गया है, सबसे बड़ा जो है वो आदमी बताया गया है, माने पूरे शरीर और ये मस्तिष्क। तो पूरा मस्तिष्क मतलब खोपड़ी का अगर आप देखें पूरा, तो मस्तिष्क का भार बटे पूरे शरीर का भार गुणे सौ करोगे तो परसेंट में आ जाएगा उसका वैल्यू। और चिंपैंजी के इसका भार बटे पूरे शरीर का भार गुणे सौ करोगे तो यह थोड़ा सा कम आता है और हाथी का सबसे कम मिलता है। ये ध्यान देना। जन्म के समय शिशु के शरीर में 270 हड्डियां होती हैं। जन्म के समय जब बच्चा बढ़ने लगता है तो ये जो रीढ़ की हड्डी होती है उसमें से नीचे की नौ हड्डियां जो है सट करके दो हो जाती हैं। पहले तो ये बहुत बड़ा परिवर्तन होता है जो इसमें इसमें होता है। ऐसे ही बहुत जगहों पे हड्डियां क्या होती हैं, वो जुड़ करके थोड़ी मजबूत हो जाती हैं। तो लास्ट में जाते जाते कितना बचता है, फिर वो वयस्क वंश में दो सौ छह हो जाती है। हड्डियों के जुड़ने को अस्थिकरण कहते हैं। देखो हड्डियां वही जुड़ती हैं, जब जुड़ जाती हैं चिपकने लगती हैं धीरे धीरे, तो क्या हो जाती हैं, वो कम हो जाती हैं भाई। हड्डियों के मस्तिष्क, हड्डियों के मजबूत होने की दृढ़ीकरण कहते हैं, मतलब हड्डियों का मजबूत होना ही दृढ़ीकरण कहलाता है। मतलब हड्डियों का चिपकना जब हड्डियां, जो छोटी छोटी पतली पतली हड्डियां होती है मिलकर करके एक हो जाती हैं तो उसको हम लोग अस्थिकरण कहते हैं। और जब वहीं जब जुड़ती हैं और थोड़ी मजबूत होती हैं, या ये कहो कि ऐसे भी जो हमारी यहाँ पे जो हड्डी है वो तो जुड़ी नहीं है, वो तो जैसा था एक ही था, लेकिन वो धीरे धीरे मजबूत हुआ है, तो मजबूत होने को दृढ़ीकरण कहते हैं, मतलब ठोस हो गया है। पहले चक्र में ध्यान देना, जीरो से छह वर्ष तक विकास की गति जो है तीव्र होती है। दूसरे चक्र में छह से बारह वर्ष तक देखें तो विकास मंद गति से होता है। तीसरे चक्र में तेरह से पंद्रह में पुनः तीव्र हो जाता है और फिर सोलह से अठारह में फिर से गति मंद हो जाती है। माने पहले तेज होती है, फिर थोड़ी स्लो हो जाती है, फिर तेज होती है, फिर स्लो हो जाती है, इस तरीके से विकास होता रहता है। और सही देखें तो जिंदगी में भी ऐसा ही होता है, कभी सुख कभी दुख, कभी बहुत अच्छा दिन बीतता है, कभी थोड़ा धीरे धीरे डाउन होता है। एक समय आता है कुछ साल जो है जब ग्रह दशा नक्षत्र सब सही रहते हैं तो कुछ दिन तक बहुत अच्छे काम होते हैं, और फिर जब बिगड़ना स्टार्ट होता है तो फिर कई कार्य जो है साथ साथ बिगड़ने लगता है, तो ऐसा भी देखने को मिलता है। तो चलिए आगे देखते हैं। शिशु की संवेदी योग्यताएं, जो संवेदनाएं हैं जिसको वह अनुभव करता है, ठीक, उन सब सारी चीजों में किस तरीके से जो है परिवर्तन होता है। सोचो दृष्टि संवेदना माने देखने वाला, कब वो देख कर कर जब कब उसका उस, कब उसके दिमाग, कब उसके रेटिना पे अच्छी फिगर बनने लगी और वह उसको समझने लगा ना, अब पता नहीं बन ही रहा है, जब तक ना समझे तब तक कोई मतलब नहीं है। तो ये ये बात आती है कि उसमें इनपुट आंख के वाला होने लगा, मतलब दृष्टि ज्ञान जो है जागृत हो रहा है। तो ध्यान देना, जन्म के लगभग तीस घंटे तक बच्चे का दृष्टि ज्ञान काम नहीं करता है, उसके पश्चात जो है नेत्र की इंद्रियां काम करने लगती हैं। अर्थात शुरू के तीस घंटे के बाद उसकी नेत्र इंद्रियां धीरे धीरे काम करने स्टार्ट कर देती हैं, फिर वो धीरे धीरे देखने लगता है। नहीं तो शुरू में तो बंद ही किए रहता है वैसे भी, तो धीरे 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 करते करते फिर नारायण है सब खोलते हैं धीरे धीरे। जन्म के समय शिशु की दोनों आंखों में से एक आंख एक ओर घूमती है और दूसरी आंख दूसरी ओर, परंतु कुछ दिनों के बाद में दोनों आंखों में संतुलन आ जाता है। मतलब अगर एक आंख इधर घुमाएगा तो एक आंख इधर, ऐसा होता है। मतलब कह सकते हैं भाई कंट्रोल, अब अनकंट्रोल तो हम नहीं कहेंगे, अब तो बहुत बच्चा है, अब अनुभव भी याद नहीं रहा हम लोगों को कि हाँ कंट्रोल रहता है कि अनकंट्रोल रहता है, कि अपने आप ही भागने लगता है आंखों की इधर उधर। फिर लेकिन धीरे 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 वो फिर दोनों जुड़, मतलब एक तरीके से कंट्रोल में हो जाती हैं, संतुलन में आ जाती हैं। फिर जिधर देखते हैं उधर दोनों आंखें साथ साथ देखती हैं, ठीक ऐसा। अब अभी धीरे धीरे होता है, शिशु के समय में ऐसा नहीं होता। श्रवण संवेदना, कान कान वाली जो मतलब सुन कर करके इनपुट हो रहा है कि नहीं, तो धीरे सुनने वाली बात, तो नवजात शिशु जन्म के ठीक बाद सुन सकता है। मतलब ये कह रहे हैं कि सुनने वाला काम उसका स्टार्ट हो गया। ध्यान दीजिएगा, नवजात शिशु के आसपास जो लोग, कुछ लोग पटाखा, भोपू, बम ये सब फोड़ते हैं, ये सब गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है। उसकी जो अंदर की जो स्रोत इंद्रियां होती है बहुत कमजोर होती हैं, उस पर झटका लग सकता है, प्रॉब्लम आ सकती है। और ये सब खुरापात, उसके पास में बैठ के बहुत तेज चोकर चोकर चिल्लाना, ये सब काम थोड़ा ज़्यादा ना करें। मोबाइल आजकल कल के आजकल की माताएं जो है ना, अपना मनोरंजन इंटरटेनमेंट के लिए मोबाइल देख रही हैं, थोड़ा सा कुछ दिन बचा दीजिए। तमाम उसके रेडिएशंस वगैरह होते हैं, फिर आप उसको लगा कर करके अपना भी देखते हैं, बच्चे को भी दिखाते हैं। अभी उसकी आंख बहुत अच्छे से काम नहीं कर रही है तो बच्चे देखें। कुछ लोग जो है बड़े मम्मी पापा लोग हैं, बहुत बुद्धिमान हैं, जा करके फ्लैश लगा करके फोटो खींचते हैं, फोटो क्लिक करते हैं। तो फ्लैश बंद करके खींचिए, हम आप लोगों से ही कहेंगे फ्लैश बंद करके खींचिए। जितनी बार आपकी आंख पे अगर एक बार फ्लैश से करता है तो आप हालत खराब हो जाती है। याद करो जब छोटे बच्चे थे तो भागते थे नंगे दौड़ते दौड़ते, कोई थोड़ा सा भी एक फोटो खिंचाने की चिल्लाते थे, उछड़ते थे, जैसे लगता था बहुत बड़ा कष्ट होने। तो बच्चा है वो नहीं रो रहा है तो क्या मतलब उसकी आंख पर जो फ्लैश पड़ती है वो बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। तो उससे आप लोग जो है थोड़ा कंट्रोल, हम यही बोलेंगे बार बार कि जो आप लोग बच्चों का फोटो खींचते हैं थोड़ा सा ऐसे नॉर्मल लाइट में बिना फ्लैश दबाए ही खींच लीजिए, नाइट मोड में खींच के खींच लीजिए, जैसे भी खींच लीजिए, थोड़ा साफ फोटो आ जाए उस पर खींच लीजिए, लेकिन ये फ्लैश दबाने वाला या ऐसा कुछ करने वाला काम मत कीजिए। और ये जो माताएं हैं, ये जो फोन लगा कर करके या वीडियो लगा करके देखती हैं, थोड़ा सा बच्चा है, कुछ अच्छा चीज़ें सुने पढ़ें तो ज़्यादा सही रहे। अब उस टाइम पर डीजे और और उसको कम से कम कुछ बचा करके रखेंगे तो ठीक रहेगा, ठीक है। नवजात शिशु जैसे जैसे विकसित होते हैं उनकी ध्वनि की दिशा निर्धारण की दक्षता में सुधार होता है। मतलब अभी तक तो आवाज़ चाहे जिधर से आए कान में बस सुन रहा है, लेकिन अब अगर इधर से आएगा तो उधर वो समझ जाएगा कि इधर से आवाज़ आ रही है। कुछ दिन के बाद जब धीरे धीरे विकसित होना स्टार्ट होगा, धीरे धीरे विकास होगा तब तो फिर क्या होगा, इधर से आवाज़ आ रहा है तो ये भी पता चल जाएगा। तो अब धीरे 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 क्या होगी कि उसके दिशा निर्धारण की दक्षता में सुधार होगा, अर्थात अब उसको यह समझ में आने लगेगा कि हाँ यह आवाज़ किधर साइड से आ रही है। और कुछ दिनों के बाद में वो यह भी समझने लगेगा कि यह आवाज़ किसकी आ रही है, ठीक। अब गंध या घ्राण संवेदना जो ये सूंघने वाला है, यह वाली ये सब संवेदनाओं में आती है। तो नवजात शिशु में गंध ज्ञान काफी विकसित रहता है, अर्थात जब वो बच्चा पैदा होता है तो वह सूंघने लगता है, मतलब उसको महक समझ में आता है। लेकिन एक बात और मैं बता दूं, गर्भावस्था में वो सूंघ नहीं पाता है ना, बहुत कम, नहीं नहीं गर्भावस्था में सूंघ पाता है, गंध का ज्ञान बहुत तगड़ा नहीं, बहुत हल्का हल्का धीरे धीरे रहेगा तभी, लेकिन ये मान के चले कि नहीं सूंघ पाता है, 95% तो एकदम नहीं सूंघ पाता है, इतना समझिए, ठीक। गर्भावस्था में ज्ञान उसकी सूंघने वाली इंद्रियां धीरे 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 वो विकसित हो रही होती हैं। जब बच्चा होता है तो सूंघ सकता है, लेकिन उतनी अच्छे से उसको अभी स्मेल का पता नहीं चलेगा। अंदर रहता है तो नहीं, बस इतना जानिए कि अंदर की बहुत सारी कचरा होता होगा तो उसके महक से उसको कोई मतलब नहीं है, वो उतना ज्यादा वो उसका कोई इफेक्ट नहीं डालता, अर्थात तो उसको पता नहीं चलता है, उसको अंदर कष्ट कम होता है।
कष्ट का मतलब दर्द वाली बात। कष्ट तो होता होगा भाई, बधा है हाथ पैर तो लोग कहते ही हैं, लेकिन सोचो इतना होता तो बहुत ही छटपटाता, हाथ पैर मार के तोड़ देता, हालांकि बधा होता है फिर भी कितना बधता है, फिर भी वो जंप तो करता ही बहुत तगड़ा। फिलहाल उसके बारे में हम नहीं कहेंगे, वो अलग साहित्य में वर्णन किया गया है तो उस पर हम कुछ नहीं बोलेंगे, लेकिन ऐसा लिखा गया था कि दर्द नहीं होता है ऐसा। स्वाद संवेदना, ये चखने वाली, जब वो कुछ मुंह में लेगा तब ना वो फिर करेगा, जब बाहर आएगा तब देखते हैं। तो शिशु अवस्था में नवजात शिशु स्वाद इंद्रियां काफी विकसित होती हैं। नवजात शिशु में दृष्टि ज्ञान व ध्वनि ज्ञान की अपेक्षा स्वाद इंद्रियां अधिक विकसित होती हैं, तभी तो आखिरकार वो लपर लपर जीभ करते करते धीरे धीरे कोशिश करता है और पीने की कोशिश करता है, तब ना उसको जो है दूध वगैरह का जो जाता है उसका स्वाद पता चलता है और उसको पीने की कोशिश करता है, नहीं फिर तो उसको पता नहीं चलता, बड़ी समस्या हो जाती। त्वचा संवेदना अर्थात सुनने और देखने से ज्यादा स्वाद वाला विकसित होता है। त्वचा जो स्पर्श वगैरह वाला है, स्पर्श करने से जो ज्ञान हो जाती है, तो त्वचा संवेदना शिशु में शिशु में जन्म से थोड़ी देर बाद पाई जाती है, अर्थात तुरंत तो नहीं पाई जाती, इसलिए तुरंत देखो लोग पोंछ देते हैं, वो भाई चिल्लाता फिल्लाता रहता है अपना, उतना वो सब चल रहा है। उसके कुछ ही देर के बाद में जब वो उतना रगड़ पकड़ पाया, धीरे धीरे अब उसके अंदर ब्लड का सर्कुलेशन जब उसके चमड़ियों में पूरा आना स्टार्ट हुआ, अब उसको पता चलेगा। तत्पश्चात उसे स्पर्श, दबाव, टेम्परेचर माने ताप, गर्म ठंड, इन सब का महसूस होना प्रारंभ हो जाता है, ये सब ये सब महसूस होने लगता है ना। हम लोग भी देखते हैं कि अरे इतना तेज ऐसे ऐसे पोंछते हैं लोग, जो डॉक्टर लोग होते हैं, थोड़ा लगता है कि अरे बाप रे बड़ा कष्ट होता होगा, नाजुक है, लेकिन धीरे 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 वो विकसित होता है, तुरंत वह तुरंत वह एक्टिव नहीं रहता है। वैसे भी उतना ज़्यादा परिवर्तन हुआ रहता है कि हमको लगता है कि अचेतावस्था जैसा हो जाता है। कभी कभी आप लोग अभी देखेंगे बहुत सारे लोगों को जब बेहोश की इंजेक्शन लगाई जाती है तो जब तक वो बेहोश रहता है बड़बड़ाता है, कुछ कुछ न कुछ बोलता है, जबकि उसको बाद में जब उसका ज्ञान स्थिर हो जाए, जब वह होश में आ जाए, दस बीस दिन बाद में अगर आप पूछेंगे कुछ टाइम पर तुम रात में ऐसे बड़बड़ा तो कुछ नहीं पता चलेगा। उस समय भी जब वह होश में आने लगता है तो उसके पहले बहुत बहुत कुछ बड़बड़ाता है। पास रहने वाले लोग घबरा जाते हैं कि हैं क्या हो गया, कैसा क्या बोल रहा है, पता नहीं क्या क्या बड़बड़ा रहा है, क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, वो उसको पता नहीं रहता है। वैसे ही होता होगा बच्चों के भी कि बच्चे जो है रोप हो रहे होते हैं, चिल्ला रहे होते हैं, लेकिन हमको लगता है कि उनके दिमाग पे वो सारी चीजें नहीं रहती हैं, भूल मतलब यादाश्त नहीं रहता है, ऐसा चीजें होता होगा। और जैसे अभी हम बताए ना कि जब वो अगर कोई बेहोश किया गया रहे और जब वो कुछ दिन कुछ देर के बाद में दस घंटे आठ घंटे दस घंटे के बाद में धीरे धीरे उसका होश जब वापस आने लगता है तो उसके पहले और वो बेहोश रहता है तभी कुछ न कुछ उसमें चिपता रहता है, कुछ न कुछ उसमें बोलता रहता है, कुछ न कुछ बड़बड़ाता रहता है।
ऐसा लगता है जैसे कि शल्य चिकित्सा के पहले जो उसके साथ में कुछ थोड़ी बहुत किया गया होगा उस चीज का असर, या उस चीज को घबराया रहता है, वो चीज घबराता रहता है, बहुत तेज घिघियाता है, ऐसा कुछ करता है। लेकिन जब धीरे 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 फिर वो फिर स्टे, मतलब स्टेबल स्टेट में आएगा, करीब उसका असर उतरने के 10 घंटे 12 घंटे के बाद, 8-10 घंटे बाद धीरे धीरे जब वो स्टेबल होगा, तब फिर धीरे धीरे उसको अपना जो है उस चीज़ को महसूस करने लगा, तब वो समझ में आएगा कि हाँ रे क्या बोल रहे हैं। जैसे नहीं होता सपने में कुछ भी बड़बड़ाया इस तरीके का, तब धीरे धीरे वो चीज़ आता नहीं। और उसके पहले तो वो भी नहीं याद रहता कि क्या मैं बड़बड़ाया था, क्या सोचा था, क्या नहीं सोचा, किसको गाली दिया, क्या किया, कुछ नहीं आता ऐसा। अब चलते हैं कुछ नोट्स की ओर, हम लोग देखेंगे कुछ बहुत महत्वपूर्ण जो है पॉइंट्स इसमें दिए गए हैं, उन पे हम चर्चा करेंगे। एक अंगुली में हड्डियों की संख्या तीन, शैशवावस्था में ध्यान देना, शिशु की अवस्था में हम लोग बात कर रहे हैं, तो एक अंगुली में हड्डियों की संख्या तीन, एक अंगूठे में हड्डियों की संख्या दो, एक यहाँ एक यहाँ, अभी भी देखो, अभी भी देखो, ऐसे यहाँ करेंगे एक दो, उसके बाद वाला भी सब चीज हम लोग जोड़ेंगे। फिर कह रहे हैं कि हाथ की पूरी अंगुलियों में कुल हड्डियों की संख्या, यही आप तीन तीन ऐसे ऐसे करके जोड़े जाओगे ना, तीन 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 इस तरह के, फिर दो इसमें, तो तीन चार अंगुलियों में तीन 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 तीन, तीन चौके बारह और दो इसमें चौदह होती है टोटल हाथ की ये जो यहाँ पे है यहाँ तक, मतलब अंगुलियों में। और हम लोग जो पढ़ते हैं तो तो पूरा का पूरा, जब अब आप वयस्क हो जाओगे, बायोलॉजी वाले यहाँ से लेके यहाँ तक की पूरी पढ़ते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ तक, फिर यहाँ से, फिर ऐसे ऐसे पूरा पढ़ते हैं हम लोग, उसकी संख्या अलग होगी, वो बायो का बात है। यहाँ पर भी बच्चों के बारे में बस अंगुलियों के बारे में बताया जा रहा है। चेहरे में हड्डियों की संख्या चौदह, खोपड़ी में हड्डियों की संख्या आठ, कपाल जो होता है वो हड्डियों की संख्या आठ प्लस आठ सोलह, इधर उधर करके। एक कान में हड्डियों की संख्या तीन, दूसरे में फिर तीन, गर्दन में हड्डियों की संख्या एक होती है। रीढ़ की हड्डी में कशेरुकाओं की संख्या जो यहां से लेकर के हड्डी, यहां से जो रीढ़ वाली हड्डी होती है स्पाइन, उसमें क्या होता है तैंतीस होती है। और पैर में कुल हड्डियों की संख्या तीस होती है। सबसे ऊपरी कशेरुकी का नाम एटलस होता है, सबसे निचली कशेरुकी का नाम एक्सिस होता है। ये दोनों याद रख लेना, कभी कभी पूछा जा सकता है भाई, ये बहुत डीपली पूछे तब। शरीर की सबसे लंबी हड्डी का नाम फीमर, वो था अभी भी है, वही जांग में पाई जाती है फीमर, ठीक है, जांग की हड्डी। शरीर की सबसे छोटी हड्डी का नाम स्टेपिस, जो कान में होती है, ये अभी भी वही रहेगा, माने बड़े हो जाओगे तब भी, ठीक है। तो फीमर सबसे बड़ी, और यहाँ पे क्या है स्टेपिस, हाई रेडियस अल्ना है, इसको भी आप जानते हैं, लेकिन वो छोटी बड़ी में नहीं, आप इतना धाने का हाथ, हाथ की हड्डी, पैर की हड्डी, छोटा छोटा बायो वाले वो जानते होंगे। शरीर की सबसे मजबूत हड्डी का नाम मैंडिबल है, जो जबड़े में होती है, जबड़ा जो दांत के नीचे पाती है, मैंडिबल बहुत तरह फोड़ भी देता है, सबसे मजबूत हड्डी होती है। शरीर की सबसे कठोर या मजबूत तत्व इनेमल कहा जाता है, जो दांतों में पाया जाता है। दांत जो होते हैं उसमें इनेमल पाई जाती है। पूछते हैं इनेमल कहाँ पाया जाता है, दांतों में, ठीक है।
वो सबसे मजबूत कठोर जो है आप कह सकते हैं तत्व है। जन्म के समय नवजात शिशु की त्वचा का रंग हल्का गुलाबी होता है। पंद्रह दिन के बाद में इस त्वचा का जो स्टेबल रंग होता है, जो आप लोग देखते हैं गोरा या फिर जो भी जो भी कलर आप देखते हैं, वो फिर वो आ जाता है, मतलब थोड़ा परिवर्तन होता है, फिर उस पर आकर के पंद्रह दिन में बाहरी वातावरण पे वो जाकर के सेट हो जाता है और फिर जैसा भी आपको देखोगे सांवला गोरा जो भी उस पर फिक्स रहता है। नवजात शिशु केवल पास की चमकीली वस्तुओं को देख पाता है, बहुत दूर की वस्तुओं को भी नहीं देख पाता है। मैं बताया ना कभी उसकी जो दृष्टि इंद्रियां होती है धीरे धीरे विकसित हो रही होती हैं, उसमें उस पर आंख पे लाइट फाइट नहीं जलाना चाहिए, ध्यान देना चाहिए। थोड़ी बहुत चमकीली चीज वो देख रहा है, धीरे धीरे देखते देखते वो फिर देखने लगेगा। ठीक, नवजात शिशु 18 से 20 घंटे सोता है और यही तो उसके लिए सही भी है, अट्ठारह अट्ठारह से 20 घंटे सोता है, किंतु हर दो घंटे में जाकर अपनी मांसपेशियों को घुमाता है। हर दो घंटे में जागता है, फिर वो फिर सो जाता है, कुछ देर जागेगा फिर सो जाएगा, ऐसा। जन्म के समय नवजात शिशु के शरीर पर छोटे बाल होते हैं, रोम होते हैं छोटे छोटे। पंद्रह दिन में यह अपने आप बाह्य वातावरण में आए हैं, धीरे धीरे रगड़ते घिसते वो स्वतः ही समाप्त हो जाते हैं। नवजात शिशु की स्वाद ज्ञानेंद्रियां सर्वाधिक विकसित होती हैं। पहले मैं बता दिया कि सूंघने, सुनने, देखने, इन सबसे ज्यादा क्या होता है, स्वाद वाली उसकी विकसित है, इसीलिए तो बेचारा वो दुग्धपान वगैरह कर पाता है, अदरवाइज उसको उसका मजा न मिलता, कोई आनंद न मिलता, वो उसका कि दूध है क्या खा रहे हैं, स्वाद कुछ न मिलता, कुछ न करता, फिर पीता भी नहीं। अब बात करते हैं दांतों में विकास। दांत क्या है? शिशु में दांत बनने की प्रक्रिया गर्भावस्था अर्थात जन्म से पूर्व ही प्रारंभ हो जाती है, ठीक। लेकिन जन्म के समय शिशु के दांत दिखाई नहीं देते हैं, उस समय होते नहीं हैं, लेकिन उसकी प्रोसेस जो है वो विकास होना, अरे वहां पे बताया ना जबड़े में सबसे मजबूत हड्डी भी होती है, तो वह एक दिन में तो होगा नहीं होगा, बहुत पहले से वो धीरे धीरे उसका विकास प्रारंभ हो गया होगा। जन्म के पांच छह महीने के बाद में उसका अस्थायी दांत, जिसको हम लोग कहते हैं दूध का दांत, निकलना प्रारंभ हो जाता है। सबसे पहले नीचे के अगले दांत आते हैं, फिर ऊपर धीरे धीरे करते करते वो फिर आगे कहीं आते आते फिर तब धीरे धीरे पीछे की ओर जाता है। एक वर्ष की आयु में आठ अस्थायी दांत आते हैं, चार वर्ष की आयु में सभी अस्थायी दांत आ जाते हैं, माने बीस ठो जो आने होते हैं वो आ जाते हैं। वो अंदर चौभर वाला वो वो एक ही बार आता है और वो बार उसी जगह टिका ही रहता है, तो वो अभी नहीं आया है, ठीक, वो वो अभी दांत उस समय है, और सारे दांत जो है स्थायी वाले वो आ जाते हैं। अस्थायी मतलब धीरे धीरे अब उसमें से कुछ दांत आप देखोगे आगे के जो है वो टूट जाते हैं बच्चों के कुछ साल में, फिर धीरे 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 फिर क्या होते हैं, स्थायी दांत आता है, थोड़ा मजबूत आता है ना। देखिए नारायण की कृपा कि जब दांत नहीं तब दूध दिए, जब दांत दिए हैं तो खनौ दही हैं, भोजनौ दही हैं। और दूसरी चीज कि जब दांत नहीं था तो दूध तो दिए ही, व्यवस्था किए नारायण इस संसार में। और जब छोटा थोड़ा कोमल चीज खाना था तो कमजोर दांत था, और जब थोड़ा मजबूत खाने वाली बारी आई तो फिर टूटा, फिर दूसरा आ गया। जैसे देखिए नीम की पत्तियां, बारिश गर्मी में जब गर्मी सहन करने के लिए जो ठंडी वाली पत्तियां होती हैं उससे आगे गर्मी नहीं सहन हो रही थी तो वह झड़ जाती हैं। फिर एक नई नई कोमल कोमल नया नया पत्ती आता है और फिर थोड़ी मजबूत पत्ती होती है और पूरी गर्मी सहेगी। गर्मी सह कर करके बरसात आते आते फिर जो टेम्परेचर को उसको नहीं झेल पाती तो वो गिर जाती हैं। फिर दूसरी ठंडी को सहने वाली जो है पत्ती आती है। और अगर भूगोल की दृष्टि से देखा जाए तो मौसम वास्तव में दो ही होते हैं, एक सर्दी और एक गर्मी। बरसात तो बीच में होता रहता है। मांसपेशियां जन्म के समय इनका भार शरीर का तेईस प्रतिशत होता है जो मांस वगैरह होती हैं। ठीक, लगभग जो तेईस प्रतिशत है वह क्या होता है, मांसपेशियां होती हैं। कुछ हड्डियां होती हैं, मांसपेशियां होती हैं, रुधिर होता है, ये सब चीज अलग अलग, तो उसमें से तेईस परसेंट जो है मांसपेशियां होती हैं। हृदय की धड़कन के बारे में चलिए समझ लेते हैं। जब शिशु होता है तो हृदय की धड़कन उसकी कैसी होती है। तो नवजात शिशु का हृदय छोटा होता है, धमनियां अपेक्षाकृत बड़ी होती हैं। हृदय छोटा होने पर रक्त को जल्दी जल्दी पंप करना पड़ता है। हाँ, छोटी होती है तो इतना एक ही बार में पूरा का पूरा पहुंच नहीं पाता है, तो जल्दी जल्दी पंप करना पड़ता है, जिसके कारण नाड़ी की गति जो होती है, अर्थात जो यहाँ पर चलता है ब्लड वाला, वो पंपिंग बहुत तेज हो जाती है, उसकी गति तेज होती है। ज्यों ज्यों आयु बढ़ने लगती है त्यों त्यों वो हृदय का आकार भी बढ़ने लगता है, और जब हृदय आकार बढ़ेगा तो वह थोड़ा चाप तेजी से मारेगा तो रक्तचाप भी बढ़ने लगता है और नाड़ी की गति धीरे धीरे क्या होने लगती है, कम होने लगती है। जब वैसे भी स्लो जब जाने लगेगा और पीछे से फोर्स भी मार रहा है तो निश्चित तरीके से उसमें क्या होगा, पंपिंग होगी, तेजी से होगा। और आप यही देखे होंगे कि जब धीरे धीरे और आप बूढ़े होने लगते हैं तो पंपिंग जो है जब जाता है और नाड़ी गति थोड़ी धीमी हो जाती है तो नस जो है ऊपर आ जाती है। आप देखे होंगे, क्योंकि वो पूरी स्पीड से जो पहुंचे तब तो सन्न सन्न निकल के जा नहीं रहा, अभी लोड लेके जा रहा है धीरे धीरे। आप वही देख लो कि पानी अगर धीरे धीरे पाइप में चले तो थोड़ा सा मोटा पाइप चाहिए होता है, और तेजी से जा रहा है पानी उसमें थोड़ा पतला है तभी निकल जाएगा। तो प्रथम महीने में शिशु के धड़कन, जो शिशु का हृदय धड़कन है वह सोचो कितना होता है, 130 से 150 के मध्य लगभग एवरेज में हम इन दोनों का बात करें तो 140 धड़कन माने वो जो पंपी होती है प्रति सेकंड, ठीक। एवं छह वर्षों में हृदय की धड़कन अब धीरे धीरे 100 पे आ गई, ठीक, पर मिनट, ठीक है, हंड्रेड टाइम्स पर मिनट ऐसा जो ऐसे करता रहता है। वो बच्चे के समय में 140 के आसपास रहती है, 130 150, वो बहुत ज्यादा अप डाउन उसमें होता है, लेकिन धीरे धीरे वो अब कम होकर के अब, अब धीरे धीरे स्थायी होता जाएगा। तो छह वर्षों के बाद में ये लगभग 100 प्रति मिनट के आसपास आ जाती है। आगे देखते हैं कुछ और नवजात शिशु की अवस्थाएं, कौन कौन सी नवजात शिशु में क्या क्या और परिवर्तन और कौन किस किस कौन सी और अवस्थाएं होती हैं उसको के बारे में थोड़ा जान लेते हैं।
मोरो अवस्था एक होता है, एक रूटिंग अवस्था होता है, बेबिंस्की होती है, पकड़ने वाली होती है, फीटल एक्टिविटीज और विल्किंग, इस टाइप की सब अवस्थाएं हैं। मोरो अवस्था क्या है? जब तीव्र शोर होता है तो बच्चा अपनी कमर को मोड़ते हुए भुजा को आगे की ओर फेंकता है और फिर अपनी भुजाओं को एक साथ लाता है, जैसे कि वह कुछ पकड़ रहा हो। नवजात शिशु के आगे कोई भी वस्तु लाने पर वह हाथ पैरों से उस वस्तु को पकड़ने की कोशिश करता है, ठीक इस तरीके से। इसी को कहते हैं मोरो। क्या कहते हैं? मोरो। सोचो कितना सूक्ष्मता से बात कही गई है, इतना केवल आप समझिए कि मोरो क्या है, बस इस तरीके से अगर कोई चीज ऐसे हाथ पैर लेकर करके इस तरह से पकड़ने की कोशिश जो करना है, यही मोरो है, ठीक है, और कुछ विशेष नहीं। जब कभी ऑप्शन आए तो दिमाग में थोड़ी बहुत चीजें रहती हैं तो क्वेश्चन छूटता नहीं है। ऐसे क्वेश्चन दो तीन एग्जाम में आते हैं जो बहुत ही डीपली पूछे जाते हैं। सारे क्वेश्चन डीपली पूछे जाएं तो सभी के सभी फेल हो जाएं, तो ऐसा नहीं होता है। और ये सब आयोग वालों का भाई अपना काम है कि वह किस टाइप का दें, क्या जानना चाहते हैं, उनका वो मूल टारगेट होना चाहिए। बिना मतलब केवल ऐसा नहीं केवल बस एकदम डीप में जाके केवल फंसाएं। रूटिंग अवस्था, नवजात शिशु के गाल को छूने पर वह अपना मुंह खोलता है, ऐसे करेंगे हंसता भी है। यहाँ पे अगर ऐसे करोगे तो और अच्छे से, ऐसे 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 करोगे यहाँ पे तो बहुत मतलब मुंह खोलेगा, हंसेगा, हंसने की कोशिश करेगा। तथा सिर को घुमाता है, बार ऐसे करेगा। इस क्रिया को रूटिंग कहते हैं। अर्थात गाल वगैरह मुंह वगैरह छूने पर वो क्या करता है, मुंह खोलता है और अपने सिर को घुमाता है, ऐसे ऐसे करता है, इसको कहते हैं रूटिंग। क्या कहते हैं? रूटिंग। बेबिंस्की क्या होती है? यदि बच्चे के पैर के तलवे को ठोका जाता है तो पैर की उंगलियां ऊपर की ओर आती हैं, माने वो ऐसे ऐसे करती हैं, ऊपर ऐसे ऊपर की ओर आती हैं और फिर आगे की ओर मुड़ जाती हैं। इस क्रिया को बेबिंस्की कहते हैं। अब देखो हर एक क्रिया से आप परिचित रहिए, किसमें क्या होता है, उसमें क्या होता है, उसमें क्या होता है। पकड़ना क्या है? बच्चे की हथेली को यदि उंगली अथवा किसी अन्य वस्तु से ऐसे ऐसे दबाया जाए तो बच्चा उंगलियों से पकड़ लेता है, माने वो ऐसे वो ऐसे कैसे ऐसे चाप लेता है, तब तक थोड़ा सा करो ऐसे चाप लेता है, ऐसे ऐसे गोलियां लेता है, तो इसको पकड़ना कहते हैं। फीटल एक्टिविटीज, गर्भस्थ शिशु के हाथ पैरों में स्वतः क्रियाएं अथवा गतियों का होना फीटल एक्टिविटीज कहलाता है। मतलब बच्चे का हाथ पैर से फटकारना अपने आप से स्वतः से अनियमित तरीके से किसी भी तरीके से करता है, वही फीटल एक्टिविटीज कही जाती है। क्या कहते हैं? फीटल एक्टिविटीज। फिर आई बात विल्किंग की। तो विल्किंग क्या होता है? तेज प्रकाश होने पर बच्चा आंखें बंद कर लेता है, हा? जब उसके सामने वही बात चकाचौंध जैसा हो जाता है तो उसको आंख जब बंद करता है विल्किंग बोलते हैं। क्या होता है? विल्किंग। अब आगे देखते हैं परचुनेट पीरियड, अंशकालीन। इसमें बच्चे के गर्भनाल को काटकर उसके गर्भनाल के काट करके बच्चे को माँ से अलग किया जाता है। जन्म से आधे घंटे की आयु तक बालक परचुनेट कहलाता है, मतलब जिस टाइम पे अभी उसका आहार नाल से उसका भोजन हो रहा था, अब वो बाहर आया तो उसको क्या करते हैं, लगा करके काट देते हैं, वो बांध होकर के काटते हैं। उसको आप लोग कभी कतई ना कोशिश कीजिएगा, क्योंकि वो बहुत ही सेंसिटिव होता है और बहुत उसमें से ब्लीडिंग बहुत तगड़ा हो जाएगा, फिर तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी बच्चे को। तो आप लोग कतई मत कुछ छड़िएगा, वो लोग डॉक्टरों पे छोड़ दीजिएगा, वो लोग या उसका जो विशेषज्ञ हैं वो अपना खुद करते हैं, तो उसको आप मत छड़िएगा, ठीक है। तो उसको फिर काट देते हैं, तो वो वाली जो जब समय होती है उसको परचुनेट कहलाता है, परचुनेट पीरियड कह सकते हैं। बच्चे की छोटी सी समय होती है, करीब आधे घंटे के अंदर जब उसको वह काटते हैं उसमें, तब तक। अब देखो हम लोग अभी तक क्या पढ़े हैं, अभी तक हम लोगों ने पढ़ा कि शैशवावस्था में बच्चे के शरीर में कैसे विकास हुआ। अब हम लोग पढ़ेंगे शारीरिक विकास बाल्यावस्था में, मतलब शारीरिक विकास अभी हम लोग शैशवावस्था में पढ़े हैं। अब हम शरीर में जो विकास होगा, वजन, लंबाई, मस्तिष्क, हड्डियां, स्वाद वगैरह जो भी कुछ है, हाथ पैर के चलना, स्पर्श वगैरह, ये सब सारी चीजें अब जब वह बाल्यावस्था में आया है, बाल्यावस्था में आएगा तो किस तरीके से क्या क्या परिवर्तन होगा, अब इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे आगे। तो ध्यान देना, इसी तरीके से हम लोग किशोरावस्था में पढ़ेंगे शारीरिक विकास। तो शारीरिक विकास, अब उसके बाद में फिर मानसिक, जो मस्तिष्क का, यादाश्त का, बुद्धि का, चिंतन का, उसका विकास पढ़ेंगे। उसके बाद फिर हम लोग सामाजिक विकास पढ़ेंगे। ऐसे ऐसे अलग अलग अवस्थाओं में हम कुछ विकास को पढ़ेंगे, समझेंगे, ठीक है। तो आप सभी लोग जो यह शारीरिक विकास है, इसको आगे पढ़ने से पहले एक बार हम इसको फिर से आप लोगों को रिवाइज करवा देते हैं, क्योंकि आज के समय में आप लोग एक एक ठो करोगे तो सही रहेगा, ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसको डिस्कस करेंगे तो फिर से तो बहुत लंबा, करीब डेढ़ दो घंटे क्लास हो जाएगी। तो आप पहले आप पहले क्या करो, चलो देख लेते हैं हमारे साथ में कि हम लोग क्या क्या अभी तक देखे हैं, ठीक है। चलो यहाँ से देखते हैं। तो शारीरिक विकास में हम लोग क्या पढ़े, भार के बारे में पढ़े। भार के बारे में क्या हुआ कि बच्चा जब पैदा होता है तो उस टाइम पर भार जो होता है वो थोड़े एक हफ्ते तक थोड़ा घटता है, फिर थोड़ा बढ़ना स्टार्ट होता है, छह महीने में बढ़ता है, फिर छह महीने में और बढ़िया से बढ़ता है, एक साल के बाद फिर आधा आधा पाउंड बढ़ने लगता है, तो सवा नौ किलो, साढ़े नौ किलो से फिर वो सीधे अट्ठारह किलो पहुंच जाता है अगले चार साल में, ठीक। तो ये आपका जानकारी रहा। फिर लंबाई के बारे में बताया गया कि उस समय जो है वह करीब साढ़े सवा इक्यावन और पौने इक्यावन के आसपास सेंटीमीटर का होता है। बालक जो है बालिका से जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर अधिक होती है, ठीक। और बढ़ते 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 शैशवावस्था का अंत होते होते इनकी लंबाई दोगुनी हो जाती है, लगभग एक मीटर का हो जाता है। सिर व मस्तिष्क के बारे में अगर बात करें तो साढ़े तीन सौ ग्राम मस्तिष्क होता है, लेकिन जब वह दो वर्ष का हो जाता है तो दो वर्ष का अंत होते होते यह 700 ग्राम लगभग दोगुना हो गया तो दोगुना हो जाता है। अगर हम मनुष्य के मस्तिष्क का भार का शरीर के भार के साथ अगर अनुपात देखें तो मनुष्य में सबसे अधिक होता है, उससे कम चिंपैंजी का होता है, सबसे कम जो है हाथी का होता है, जबकि हाथी देखने से बड़ी लगती है, फिर भी उसका रेशियो कम होता है। जन्म के समय जो है शरीर में हड्डियां 270 पाई जाती हैं और जब हड्डियां जुड़ती हैं तो उसको अस्थिकरण, और वह जब मजबूत होती है तो उसको दृढ़ीकरण हम लोग कहते हैं। अर्थात अगर हम देखें कुल चार चक्र में बांटें तो जीरो से छः वर्ष तक विकास तेजी से होता है, छः से बारह वर्ष में थोड़ा कम हो जाता है, फिर तेजी से होता है, फिर कम हो जाता है। ठीक इस तरीके से संवेदनाएं, दृश्य संवेदना अगर देखें तो तीस शुरू के तीस घंटे में देख नहीं पाता है, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे वो कोशिश करने लगता है, कुछ दिनों में फिर वो देखने लगता है। फिर शुरू में देखते हैं तो दोनों आंखें जो है कंट्रोल नहीं रहती हैं, कोई इधर देखता है कोई उधर देखता है, दोनों आंखें इधर उधर देखने लगती हैं, लेकिन धीरे धीरे वो फिर क्या हो जाती हैं, संतुलन में आ जाती हैं। श्रवण संवेदना क्या होता है, ठीक बात बच्चा सुन सकता है, लेकिन कुछ दिनों के बाद में धीरे धीरे क्या होती है, वो श्रवण के साथ साथ में दिशा का जो किधर से आवाज आ रही है किधर से आ रही है उस पर उसका दृढ़ीकरण होने लगता है। घ्राण इंद्रिया जो सूंघने वाली है यह काफी विकसित होती है, और स्वाद इंद्रिय अगर कहा जाए तो शिशु में सबसे तेज विकसित होता है, सबसे ज्यादा विकसित होता है जो स्वाद इंद्रिय है, माने सूंघने देखने सुनने से ज्यादा क्या है स्वाद वाली इंद्रिय विकसित होती है। ठीक, त्वचा की संवेदना जन्म के समय तो नहीं, लेकिन थोड़ी देर बाद में वह स्पर्श, दबाव, टेम्परेचर इन सब का अनुभव करने लगता है। रही बात अंगुलियों में हड्डियों की संख्या, तो हड्डी अंग, जो अंगुली में है तीन, अंगूठे में दो, तीन चौक के बारह और दो चौदह हो जाती हैं हाथ वाले में। इसमें चेहरे में हड्डियां चौदह, ठीक, खोपड़ी में आठ, कपाल में हड्डियों की संख्या आठ प्लस आठ सोलह, एक कान में तीन, दूसरे कान में भी तीन, गर्दन में हड्डियों की संख्या एक, रीढ़ की में हड्डियों की संख्या तैंतीस, कुल हड्डियों की संख्या पैर में कुल हड्डियों की संख्या तीस, सबसे ऊपरी कसर की एटलस, सबसे निचली वाली थी एक्सिस, जो सबसे लंबी हड्डी होती है वो जांघ की फीमर, सबसे छोटी जो कान की होती है स्टेपिस, ठीक, ये सब होती हैं। सबसे मजबूत जो हड्डी होती है वो मैंडिबल, सबसे कठोरतम जो तत्व पाया जाता है वो दांत में पाया जाता है इनेमल, ठीक। और जब बच्चा पैदा होता है तो उस समय उसका रंग जो है गुलाबी कलर का होता है, हल्का गुलाबी, लेकिन पंद्रह दिन के बाद में उसका स्टेबल एक जो रंग होता है वो आ जाता है, थोड़ा परिवर्तित होकर करके। बच्चा शुरू के कंडीशन में कुछ पास की चमकीली चीजों को देखता है, दूर की चीजों को नहीं देख पाता है। शुरू में वह करीब 18 से 20 घंटे सोता है, लेकिन इसमें वह लगातार 18-20 घंटे नहीं सोता है। हर दो घंटे पे एक दो बार क्या करता है, लगभग दो घंटे सवा दो घंटे में एक बार हाथ पैर जरूर हिलाता है, जागता है, फिर सोता है, इस तरीके से। ठीक, वो जो पैदा होता है तो उसके शरीर पे हल्के छोटे छोटे रोम होते हैं, बाल होते हैं, जो 10-15 दिन में, आठ पंद्रह दिन के आसपास में अपने आप क्या होते हैं, धीरे धीरे खत्म हो जाते हैं। ठीक है, दांत के बारे में बात करें तो बच्चा जब दांत का विकास होता है तो जब गर्भ में होता है तभी से स्पष्ट मतलब तभी से उसका विकास प्रारंभ हो जाता है। लेकिन शिशु जब जन्म लेता है उस टाइम पे उसको दांत दिखाई नहीं देते हैं। पाँच छः महीने बाद में वो दांत, दूध के जो दांत होते हैं अस्थायी वाले निकलने प्रारंभ होते हैं और निकलते निकलते धीरे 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 एक साल में आठ अस्थायी दांत आ जाते हैं। चार साल में लगभग बच्चे के जो बीस दांत आने होते हैं वो आ जाते हैं। अब उसके बाद जब वो बड़ा होगा तो हम आगे बाल्यावस्था और फिर आगे किशोरावस्था में आगे बढ़ेंगे हम लोग, युवावस्था में कौन कितनी दांतें आती हैं। मांसपेशियों की बात करें तो लगभग शरीर का तेईस प्रतिशत मांस शरीर बच्चे के शिशु के शरीर में होता है। ठीक, हृदय की धड़कन की बात करें तो जब बच्चा छोटा होता है तो उस टाइम पर उसका हृदय छोटा होता है तो उसको जल्दी जल्दी पंप करना पड़ता है, धमनियां बड़ी होती हैं तो उस टाइम पर उसकी पंपिंग जो होती है लगभग 130 से 150 होता है, मतलब एवरेज देखें तो 140 बार प्रति मिनट, एक मिनट में 140 बार के आसपास करता है। अगले छह वर्षों में धीरे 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 यह स्टेबल होता जाता है और सौ सौ पंपिंग मतलब हंड्रेड पंपिंग जो है वह पर मिनट हो जाती है, अर्थात एक मिनट में सौ बार धड़कता है। ऐसा नवजात शिशु की जो अवस्थाएं होती हैं, जब बच्चे को कुछ आगे फेंकोगे तो कुछ वो पकड़ने की कोशिश करता है, हाथ पांव से लगा करके उसको कैप्चर करने की कोशिश करता है, उसको मोरो अवस्था कहते हैं। जब बच्चे को मुंह के आसपास फेस पे छुओ तो वह मुंह खोलता है या इस तरीके से मुंह हिलाता है तो उसको रूटिंग कहते हैं। अगर बच्चे के तले पे ठोका जाए तो वह अंगुली ऐसे ऐसे कर करके आगे की ओर से खींचता है, इसको वेविंस्की बोलते हैं। बच्चे की उंगली वगैरह थोड़ा बहुत दबाया जाए तो उसको ऐसे पकड़ के खींचता है, ऐसे दबाने की कोशिश करता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पकड़ना कहते हैं। और जब बच्चा शिशु जो होता है गर्भस्थ होता है, उसके समय हाथ पैर में जो होता है अंदर पेट के अंदर जो ऐसे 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 हाथ पैर मारता रहता है, थोड़ा बहुत या ऐसे ऐसे हिलता रहता है, जो थोड़ा बहुत अपना करता रहता है, बहुत तेज तो नहीं मार पाएगा, जो उसके अंदर जो थोड़ा बहुत अगर ऐसे ऐसे हिल रहा है, सकर मकर जो भी है कुछ कर रहा है, तो उसको हम लोग फीटल एक्टिविटी कहते हैं। मतलब बच्चा अगर पेट में फीटल एक्टिविटी कर रहा है तो इसका मतलब वो सही है, अभी वो शांत हो जाता है तो बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है, तो थोड़ा बहुत वो हिल हिलना डुलना उसका अपना चल रहा होता है, उसी को फीटल एक्टिविटी बोलते हैं। रही बात तेज प्रकाश के पड़ने पर उसकी आंखें थोड़ा चौधियाने लगती हैं और बंद कर लेता है, इसी को क्या बोलते हैं, ब्लिंकिंग बोलते हैं। ठीक, ब्लिंकिंग ब्लिंकिंग तो यह बोलते हैं। उसके बाद में एक होता है परचुनेट पीरियड, जो अंशकालीन कही जाती है, परचुनेट कहा जाता है, अर्थात जब वह बच्चा जब बाहर निकलता है तो उसकी गर्भनाल को काटा जाता है, तो जब तक वो काटा नहीं गया होता उसके बीच के जो थोड़ा समय होता है, करीब आधा घंटा के आसपास का लगभग समय होता है, वह क्या होता है, वो वही क्या कहता है, परचुनेट पीरियड कहा जाता है। ठीक है, ब्लिंकिंग की ब्लिंकिंग, ब्लिंकिंग, ब्लिंक करता है आंख ना, इसे ब्लिंकिंग होती है तो ब्लिंकिंग या ब्लिंकिंग, ब्लिंकिंग होना चाहिए था। चलिए आप लोग इस शब्द को थोड़ा सा और करेक्ट देख लीजिएगा कि शुद्ध शब्द में क्या है, ब्लिंकिंग कि ब्लिंकिंग। ब्लिंकिंग मतलब होता है आंख का ऐसे ऐसे करना, ब्लिंक करना, ठीक है, वो होता है ब्लिंकिंग। और ब्लिंकिंग क्या होता है, ठीक है। तो यह रहा अभी तक शैशवा अवस्था में जो शरीर में जो विकास हो रहे थे, जो शारीरिक विकास हो रहा था, उसको आप लोग देखे हैं। अब हम लोग बाल्यावस्था में शारीरिक विकास को अगले क्लास में देखेंगे। अगर आप लोगों को क्लास अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों में, हम बार बार यही बोलेंगे, और रिवाइज कीजिएगा।
अगर आप लोग पास में नोट्स है तो उसको पढ़ते रहिएगा, नहीं है तो स्क्रीनशॉट्स वगैरह लेकर के रख लीजिए, उसको पढ़िए, समझिए। एक दो बार अगर समझेंगे, खुद करेंगे तो सारी डाटा अपने दिमाग में अपने आप वो सेव हो जाती हैं। तो ये रही आज की क्लास, कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और पढ़ते रहिए। प्रैक्टिस जो भी है आपका अभी किताब वगैरह जो है पढ़ते रहें, प्रैक्टिस पेपर सॉल्व करते रहें। मिलते हैं चलिए नेक्स्ट वाले क्लास में एक जो आगे वाला टॉपिक है उसके साथ में। और अभी प्रैक्टिस वाली क्लास भी आप लोगों को तो मिलेगी, तो है ही जो है मिलेगा। डिटेल क्लासेस सभी चल रही हैं तो इसको आप लोग जरूर देखिए, नियमित देखिए, छोड़िए नहीं। एक क्लास छोड़ोगे तो फिर आगे वाला कुछ समझने में दिक्कत आएगा, ऐसे पूरी एक साथ में कंटिन्यूटी बनी रहेगी। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, जय हिंद।